नमस्कार जैहिंद भारत मता की जै मैं हूँ वरुन बाबुल और आपने देखना सुरू कर दिया है संडे इस पेसा लाइव इंटर्विवू जी हाँ प्रतेक रविवार को संदिया चार बजे का यह खास लाइव इंटर्विवू आज दसमा एपिसोड प्रारंब हो गया है स सभी पाठकों को सभी दर्शकों को जीयस न्यूस की और से बहुत बहुत श्वागत है हार्दिक हार्दिक शुब कामनाएं अंग्रेजी नवर्ष 2021 की आए आज के इंटर्विव की करते हैं सुरुवात क्योंकि आज हमारे साथ हैं नोगचिया के भाजपा नेता और यह सिर आज मिलते हैं भाजपा के वरिष्ट नेता सापूर्व शांसद अनिल कुमारियादव से अनिल जी आपका हार्दिक श्वागत है जीयस न्यूच के इस लाइव इंटर्विव में जी सर आज का यह लाइव इंटर्विव सुरू हो चुका है आप जो है नए राजनितिक छे रहे हैं आप समों से निवेदन है कि जल्द से जल्द इस वीडियो को सेयर कर दें ताकि अधिक से अधिक लोग जुणें और इस लाइव इंटर्विव को वो देखें और इनसे सीधा सवाल जबाब कर सकते हैं जी सर आपना परीचे दें सर मैं नीर कुमार जादब और पू सर भी हो जी सर मतलब आप की पढ़ाई कहां से हुई है सर आपने प्रारम भी पढ़ाई कहां से कि मैंने सारी पढ़ाई मध्यपरा से मैंने किया वहां मेरा रिलेशन सब था वही मैं बच्पन से ही पढ़ाई किया और मीडल किलास से लेकर के शेवन से लेकर के एमे तक मैं म मध्यपरा से ही मैं किया हूँ मध्यपरा टिपी कॉले से मैं किया फिर उसके बाद मैं वही सारी पढ़ाई हमारी समाप वही पर हुई चौतर का अंदोलन सुरू हुआ उस समय हम बहुत कम टेंडर एज में थे और उस अंदोलन में महगाई भरस्टाचार तना सा के खिलाप में हुआ था और उस समय तद्कार कौंडेश की सरकार थी और विद्यारतियों का अंदोलन चला था पूरे बिहार में है लोक नायक जेपरकाश नाराइन के नितुरित में है और हम लोगों का मांग था भरस्टाचार मिताना है नया बिहार बनाना है महगाई को जोनो रखे वह सरकार निक और अंदोलन के तहट मुझे नव महिना के नौ साल के करीम जेल में रहा है नौ महिना के करीम सोरी और उसमें मैं मीशा के अंतर ग्रिप्दार था नजर बंद था और यह आंदोलन चलता रहा फिर 77 में चुना वा यह सरकार बनी जनता पार्टी का उस समय मुझे भी जनता पाटी से टिकर दिया गया था और मैं बहुत कम वोट से उस समय हमारी प्राजित हुई थे उसके बाद लगातार समाज से मेरा जुराव रहा मैं समाज के बीच कार्ज करते रहे फिर पाटी कुछ दिन चली जनता पाटी मुरार जी भाई का और बिह दो पाट हो गया जिसमें कि दोरी सदस्ता लेकर के भारतिय जनता पाटी बनी बंबै में अधवेशन हुआ मन्य अटल विहारी बाच्पिए स्वर्गे अटल विहारी बाच्पिए जो हम लोगों के नेता थे उनके नेतरीत में पाटी का विवाजन हुआ और हम लोगों की पाटी जनता पाटी से फिर भारतिय जनता पाटी बनी और भारतिय जनता पाटी के माध्याम से मुझे फिर उबिद्बार बनाया गया असी के करीब लगवग में आथ नहीं है मुझे तो फिर मैं चुना लड़ा उस समय से कमल फूल था फस्ट पर्थम चुना मैं भारतिय जनता पाटी गोपालपूर से मैं लड़ा हूँ उस समय कमल फूल था कमल फूल थोड़ा हुआ था अब कमल फूल को थोड़ा सा खिलता हुआ कमल अथी किया है और लगातार भारतिय जनता पाटी में मैं कार्ज करता रहा फिर मैं पंचायत में जुड़ा पंचायत समिती के आप समाड के वीज गवल में ही काम करना शूरू किया पिर लगातार कोप्रे के डिरेक्टर बने भूमी विक्राटेविकंस बैंक का डिरेक्टर बने उसमें समय तफषर वावू चेnelle में थे और फिर उसके बाद हम लगातार भूमी विकास बैंक फिर कॉपरेटी बैंक के चैर्म डिरेकटर है यहां का चैर्मेंट भी रे नोगचा बैंक में और इस माध्याम से किसानों को भी हमने मदद करते रहा जो किसान को पंपिंग से ठो या किसान को जो साकरता का रिन मिले किसान को खेती करने के लिए हुआ हम लोगों के बीच में काफी शेवा किया मैंने और मैं समाज से काफी जुड़ा रहा इसी माध्यम से कई एक अंदोलन हुआ कई बार अंदोलन में हम लोग अग्रसर हो करके किये और भारतिय जनता पाटी के राजनितिक में भारतिय जनता पार्टी के साथ मैं जूड करके अभी तक मैं हूँ सर छात्र जीवन से राजनितिक जीवन यानि राजनितिक छेतर में आ पाए तो सर मतलब अभी के लिए जो छात्र हैं जो अभी राजनितिक में आ रहे हैं और पहले जो थे, क्या दोनों में समान्ता है सर। जी बहुत कई अंतर है। उस समय हम लोग जो नारा देते थे और वो लोग विद्यारती जीतने थे। सारे लोग एकदम अपने पैसे से अपने खर्थ से और हम लोगों के समाद के बीच में वो लोग समाद परिवर्तन करने के लिए अंदोलन करता था आगे अगर सर रहता था लेकिन आज के कुछ परवेश में ऐसी बात नहीं है आज राजनितिंग में ही ले लिजिए हम लोग राजनिती करते हैं राजनिति करने का मतलब हम लोग चाहते कि समाद में अच्छे लोग का परवेश ओ अच्छे लोग जणपरति निदी बने अच्छे समाद को सिक्षा दे जिस तरह से मेरे पूर्वज करते हैं मेरा पिता जी 2033 तदैस के लिए लड़ा था सुर्गय भाYa जाजाद के साथ पढ़ा लिखा था मेरे पिताजी बरावर कहते थे मेरे पिताजी शारंगदर प्रशाजादब कहते थे कि हर हमेशा समाद जो दबे कुछले है उसको आगे बराने का काम करो तब समाद में पूछ होगा यहाँ नए तो उपर में भगवान है और निश्चित रूप से तुम्हारा देखेगा कि समाद के बीत यह काम क्या है जरूर भगवान तुमको आगे बढ़ाएगा और हम लोग पैसा के लिए राजनी तिंग ने करते हैं बिजनेस के लिए राजनी तिंग ने करते हैं कि मुझे पैसा मिले तब हम राजनी तिंग मावे हैं याँ आज के राज परवेस में लोग इसको बिजनेस समझ लिया है हम MLA MP बने हम पैसा का मावे है और करीब करीब सभी दल में जैसे टिकट दिया जाता है वह बीग जाता है इसलिए वह अभी परतिनी जो बनता है वह कमने के लिए ही बनता है लेकिन हमारा ही है कैसा दाल है भारतिये जनता पाटी जहां कि अभी तक पहले का अनुकरन करते हैं आ रहा है जिस तरह से पहले लोग संग अठन में जूरते चे संग से लेकर के उपर तक जाते थे के करके काम करता था जो याद में अच्छा काम करता था जिस तरह से संग में अच्छा काम करता था फिर उसको राजनी तिंग में बेज देता है फिर राजनी तिंग में जो अच्छा करता क्या था नरेंद्र भाई मोदी एक चाय बेशते थे लेकिन राजनीतिक से लगाओं रखते थे समात कैसे परिवर्तन हो संग से जुड़ाओ था तो याज इतने दूर तक गए सर एक चीज और सर लगातार लाइब में जुड़नते जा रहे हैं सभी पाटकों का हम हिर्दे से स्वागत करते हैं आज के लाइब इंटर्विव में हमारे साथ हैं पूर्व सांसत सा भाजपा निता अनिल कुमारी अदव अगर आपके मन में भ कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें हम इसे सवाल जरूर पूछेंगे लगातार सवालों की जो है बारी सुरू हो गई है लेकिन देरी देरी हम लोग चलेंगे सर एक चीज जो जानना था कि अभी का जो इसकूली सिक्षा है सर आपने जो सिक्षा प्राप्त कि बढ़ रहे हैं बच्चे और वह सब बच्चे समझ रहें कि राजनीतिंग में बहुत कम बच्चे का इंट्रेस्ट रहता है लोग समझते कि बच्चे को पढ़ा करके हम आईयास ऐफियास बनावें और बच्चा भी वही सुचते कि हम आगे पढ़कर के गौँ का देश का भ भाजपा के साथी शुरू की है जिसा इनोंने कहा भी कि भाजपा से ही राजितिक छेतर में जब उत्रे तो भाजपा के ही सादू दे सर 2015 में बहुत कम मत से आपकी पराजय हुती बहुत कम मतों से कहां चूक रह गई थी सर कौन सी बबस्था थी जो नहीं हो पाई कहीं कहां कमी रह गई सर आज तक लोगों को नहीं पता चल पाया कि अखिर क्या हुआ जो भाजपा सी यह हार गई देखे हम लोगों में चूक कुछ नहीं हुआ था हमारे कार्ज करता काफी मेहनत किया मेहनत के चलते काफी मत मिला और आज के परवेस में जो जातपात की राजनितिक जो चल रही है जो कि हर पार्टी में है भारतिय जंता पार्टी में जातपात की राजनितिक नहीं है इसमें कार्ज पर ही राजनितिक में आगे बढ़ा जाता है काम करने वाले देश के लिए सबसे पहला देश प्रेमी होना चाहिए भारत मता की जय होनी चाहिए भारत की हो इस तरह का हमारे पाटीम है लेकिन सुभाभी इए हमारे बीच ही बहुत सारे कार्थ करता है सब को INTEREST लता है कétais हमको टीकट मिले हम हो सकता है उनका कुछ काम नहीं किया होगा brain उनको कुछ लोगों साध या विरोधियों हमारे बीच में ही से कोई एक कार्च करता चुनाओ लड़ गए उसके चलते कुछ अपने में बिद्रो हो गया जिसके चलते हमारी हार हुई यही और कोई खास बात नहीं है इसमें तो सर एक चीज तो था कि सर उस समय की ऐसी इस्तिती हो गई क्यूंकि हम लोगों को याद है जी अस नियूज भी आ चुका था और आपके चुनाओ प्रचार में भारत की सूप प्रशिद और देश में नाम कमाने वाली हेमा मालनीं तक आई और आपके समर्थन में ही नहीं वह अपने प्रसंसकों से भी मिले आई आज भी याद है कि कुछ बीच में हलांकी राजिती को लेते हुए कुछ साउंड स्पीकर की भी कड़बड हुई थी लेकिन हमा मालनीं ने आज भी वह मदन हिल्या का वह जो मैदान है वह आयती हासिक है जिस पर हमा मालनी आई थी और इ इतने नहिता आपके साथ आपके पाटी को लेकर यहां पुर्न प्रियास किया सर फूर्न तया किया फिर भी लोगों के बीच में सब नहीं मैसेज पहुच पाया जी न ऐसी बात नहीं मैसेज तो गया ही है तो देखे चुनाओ है यह टेकनिक है सराथी चुनाओ कैसे लड़ हुई होगी हमसे भी ऐसी बात नहीं है कि चुना तो हार जित होता है एक जित्ता एक हारता है आपको मैंने पहले भी कहा था कि चुना भारतिया जनता पार्टी देश के पैमाने पर लड़ता देश पहले उसके सामने में है उसके सामने में देश कैसे आगे बढ़े देश में क उसीज को जहां तक फैलाना चाहिए था उतना दूर तक हम लोग उस समय नहीं कर सके हम भी थोड़ा नए थे कुछ बीच में Zap suddenly घयाफ हो गिया था चुनाव लरने के समय में कुछ गया था उतना इंट्रेस्ट नहीं थे और हम लोग यह नहीं सोचता है था कि चुनाव में फिर हम लोगों के साथ पहले नितीज जी थे फिर चले गए हम लोग तो चाहते थे कि नितीज जी आएंगे तो फिर जो सिटिंग है वही सिटिंग रहेंगे लेकिन वह आदमी फिर नितीज जी के साथ चले गए RJD में RJD के साथ गए ता RJD का क्या रहता है तो आप जानते ही है जी सर थैंक्यू अपके सवाल भी हमारे लिस्टिंग में है जिनका भी सवाल आते जा रहा है हम जरूर पूझेंगे लगातार एक एक करके धीरे धीरे पाइदान पर चड़ेंगे और सतीश कुमार, शुमीम कुमार सोनू आपका लगातार सवाल आ रहा है हम जल्दी जवाब देने का प्रियास करेंगे इसके अलवा जो है सचीन कस्यप, अमीत कुमार, किशोर शौरब, अभिजीत कुमार और शतीश कुमार, वैदिक लली सासी जो लोग भी अपने सवाल लिख रहे हैं दोलन में भी सामिल थे, उनसे भी आपका जुड़ा है जी, देखिए हम तो अटल जी के सिस्स हैं, और अटल जी बैचारे चलेगे, जब अटल जी यहां आए हुए थे, उस समय हमने एक लाक रुपया थैली भेंड दिया था, और अटल जी हमको बहुत जादे मानते थे, ज और मुझे अटल जी के साथ संजोग से बंबई गए थे, उसी में घुमने का मुका मिला, तो सुबह में टहल ले गए, समुद्र के किनारे में, अटल जी को कुछ लोगों ने आगे से देख करके, कुछ जो लोग जो विद्यारती थे, घुम करके देख रहे थे, हम भी साथ में थे, टहल रहे थे, सुबह-शुबह, तो जैसे ही घुम करके कहता है कि ओटल जी हैं क्या, तो विद्यारती थी फिर पीछे ग करके पूछा कि लगता है कि आप अटल जी हैं क्या, कर देख भाई, तुम इतना बड़ा यादमी मुझे केशे बना दिया, क्या तो फिर हमक सब का जवाब देना इसी तरह से एक एक हुआ एक दूसरी बात हम थे हम कोल कमीटी में भी थे विदेश कमीटी में भी था टल जी के संजोग से दोनों मीटिंग एक साथ पढ़ गई हमने का सर दोनों मीटिंग है को इसमें करके थोड़ी समय मुझे दे दो थोड़ी समय उनको दे दो यह सब था और उनसे मैं काफी परभावित हूँ और मेरे घर पर भी बहुत सारे सुंदर सिंग भंडारी आए हुए थे हमारे घर पे और पाटी का कई बार हमने यहां सम्मेलन भी गोपालपूर में हुआ था कैलास पती मिस्र आए हुए थे और आपके दुरगा सिंग ठोड़ा आए हुए थे करिब-करिब भाजपा के उस समय काफी लोग आए हुए थे और फर्स्ट हमको मत देने का दिकार एक बार हमको मिला ही था उस समय जिस समय की लास्ट जनसंग का हमको ख्याल है कि क्याने स्वर जादव चुना लड़े थे और दियाच साथ उसमें कठ बड़ा परभावीत हुए थे उनके शिद्यांत पर जी आप अपने राजितिक शेत्र में अटल जी को हमें सानुसरन किया है जी जी अटल जी से मुझे साक्षात भीट उनके साथ मैं बैठा हूं उनके साथ मैं टाला हूं उनको येक लाग थेली मैं भीर दिया हूं ये बह सबसे बड़ी उपलब्दी है लगातार लोगों के लगातार हमारे पाटकों के लगातार के सर आते हैं कि उनको लाया जाया उनको लाया जाया और आपको लोग इसलिए भी देखना चाहते हैं क्योंकि आपने नौगच्या से दिल्ली तक का सफर देखा है तो नौगच्या एक नौगच्या दिल्ली के किस तरह देखता है ये बहुत बड़ी बात है जी लगातार हम अभी का सर वर्तमोन राजनीति है और पहले का जो राजनीति सा जोनों में काफी उसमंटा है सर समन नहीं है क्या सिराब डोहजार 21 के राजनीति से संतुष्च है सर अभी वर्तमोन की जो राजनीति yeah possible लंबे समय से है । देखे 2021 की जो राजनिति की जो चल रहा है। देखे जिसे अब तो चुना हुआ है सरकार बनी है। सरकार अच्छी चल रही है सुसासन की सरकार है और नितीज जी सुल्जे हुए आदमी है क्योंकि चोतर के अंदोलन में मेरे साथ था वो और बहुत सुल्जे हुए आदमी है और उनके नित्रित में हमारी पार्टी की सरकार दोनों मील करके चला रहे हैं तो कहीं हमको ऐसा नहीं बुझा रहा है बहुत अच्छे से सरकार चल रहे हैं और जहां तक 21 क्या Бात है तो अभी तो शुरू ही हुआ है मुश्किल से बहुत सब्सक्राइब अच्छा चल रहा है अभी सरकार अच्छी चल रहे हैं बहुत बढ़ियां चल रहा है सुसासन की सरकार है सर अब हमारा सवाल है सर कि जिस समय मोदी जी सरकार में आये थे सर उसी समय नवगच्या का एक मुद्दा जो रेलवे और ब्रीज का था सर वो शुरुवात हुआ जो रेलवे के केविन के पास है सर और मकनपूर्चो के नचक्तिस से जो नवगच्या बजाड़ा था अस्पता सर वो उसी समय से बनना शुरू हुआ है और अस्वासन पर अस्वासन लगातार अस्वासन वो आज तक सर अर्द निर्मित है और लोगों की अब उम्मीदें दीरे-दीरे तूटने लगी है कि वो रोल रेलवे और ब्रीज भी बन पाएगा सर न ऐसी बात ने हमने इस चार को भी पत्र लिखा था और मिला भी था उसमें कुछ रेलवे और पीड़ूडी का जो मंतरी ते उसमें नंद्की सुर्वावू उनसे मिले थे कुछ ऐसी बात है टेक्निकल जो के हमको जानकारी उतनी नहीं है कि हाइट के चलते है कि किस चलते है इसले कि टेक्निकल ही उसको बतला सकता किस कारण से रुका हुआ है और जैसा बोलें कि 21 में वो पूरा हो जाएगा कर दो हजार चौदे से ही बनना सुरू हुआ है बजार में वहनों के और टोटो वाले को रोग दिया गया है एक जनवरी से लेकिन फिर भी सर जाम की जो इस्ति है बजार की यह नहीं सुदर रही है लगातार प्रसासन भी प्रियास करें यह सर आम लोगों को काफी कटना ही होती है ट्रेन पकड़ना हो किसी को अस्पताल जान और हमारे प्रसासन दे तो अपने तरफ से यह कर दिया कि ठीक है टोटो वहां लगे सब चीज वहां लगे यह बात हम देख रहे हैं तो लेकिन नीचे जो बाहर में जो फल वाले हैं यह गरीब गुरवा है बिचारे यह सब भी अपना बिजनस करते हैं इसी पर अपना कि रोटी है सवाल है तो यह तो धंक से इसको लगाने के लिए तो परसासन और नगर निगम दोनों मील करके ही करेगा सर लगातार मतलब सर आखिर कोई न कोई तो सर मास्टर प्लाणिंग बना नहीं ही होगी क्योंकि जनसंख्यां लगातार बढ़ती जा रही है वहानों की स सरकार निश्चित रूप से बना रही है और सरकार इस पर काफी उनकी सोच है कि जितना जल्दी हो इस जाम को किसी तरह से मुक्त किया जाए क्योंकि बहुत लोग जाते है राजधानी पकरने के लिए बहुत सारी गारियां छूट जाती है तो करेंगे वह कर रहे हैं उनकी जो काम है उनका उक्षिए गोगातार स्राइस्टाफी कहा जा रहा है बजार में अति ह्क्रमन बहुत ज्यादा है इसको लेकर बीए इसके लिए तो नगर का काम है गराम पंचायद को सुधार करना नगर पंचायद का काम है नगर के जो चेर में ने उसका काम है इसको कैसे हम नगर को सजावें सब कहीं अपना अपना काम बटा हुआ पर सासन का काम है हम नगर पंचायद को सहजोग करें पर सासन का काम है पंचायद में कहीं दिक्कत तो रहा तो उसको कैसे हम मदद करें सब का सिस्टम बना हुआ सिस्टम के मात्याम से अपना सब करवाएंगे अब सर एक जो सबसे जुम जुलंत मुद्दा है और सबसे बड़ा मुद्दा है सर कि क्या नवगचिया जीला पूर्ण जीला कब तक बन पाएगा सर यह हम लोगों इस मांग को हमने रखा है और मैं इस समन्द में उस समय डिप्टिस्यम मन्य निय सुसिल कुमारमोदी जो रासवा के सदर्श हैं अभी परजेंट में हम उनको लिखित भी दिया है और उनसे मिला भी है और मुखमंत्री जी से भी मैंने मिला था और मुझे विस्वास है कि हल जल्दी हो सरकार से हम भी मांग करतें कि इसको पुर्र जीला कर दर्दा दिया जाएं सर एक ऐसा मांग है जिस पर सभी राजनितिक पार्टियां एक मत में हैं फिर भी सर लगातार अभी सर डबल इंजन की सरकार है एंडिये की सरकार है सर तो जद्यू का भी यही मांग है परतिनी दी को आवाज उठाना चाहिए बीधान सवा में यहां से जो जनता चूड करके भेजती है कि बीधान सवा में बोलने के लिए कि जो हमारे छेतर की समस्या है उस समस्या को कम कम रखना चाहिए लोक सवा में संसत भेजा जाता है वो जो लोक सवा के जो समस्या है जो इस छेतर का जो केंदर सरकार की जो समस्या है वो केंदर में आप रख सकते हैं ये तो हम जनपरतिनी दी से मैं आगरा करूंगा कि आप जरूर इस चीज को रखें कि जिला को कितना जल्दी पूर्ण दर्जा दिया जाए हम लोग जनपरतिनी दी थे हम भी आपके माध्यम से ही बोल सकते हैं रोट पे धरना दे सकते हैं परदर्शन कर सकते हैं लेकिन सत्ता में हैं उसको हम देखते हुए हम भले कुछ कर सकते हैं हम बोल सकते हैं लिख सकते हैं पत्र लिख सकते हैं सर इस जिला के बाद एक जो सर बहुत ही मतलब अभी वर्तमान की वीस्तिती है लगाता रहा इसा का जा रहा है कि कोरोना काल के बाद सर नौगच्या पुलीस जिला में अपराध चरम पर है ऐसा कोई भी एक दिन दो दिन नहीं जाता है सर एक इतना बड़ा जंडापूर में लूट कांड हुआ सर लूट क का जो मानव आदमी सर बिलकुल घबरा गया कि इस समय भी डटाइटी इस 2021 के फाइब जी युग में और सर अपराध लगातार चरम पर है सर बढ़ता जा रहा है जी देखिए जहां तक अपराध बढ़ने का पहले भी अपराध होता था इसी बात नहीं था लेकिन मैं यहां है वहां भी मेरा मकान है और वहां पर यह एस पी थे और काफी इनोंने भागलपूर को कंट्रोल किया था और मुझे विश्वास है यहां पर जब आए तो पुलीस के लिए सबसे बड़ी उपलबदी होता है रिकवरी जो अपराध करके जाए और उसका समान सरा रिकवरी हो तो मैं उनको धनवाद देता है यहां के पुलीस पदाधिकारी को इस तरह के भैंकर डखेती होने के बाबजूद आपने इतना जल्दी इसको रिकवरी कर लिया इससे बड़ा उपलबदी क्या होगा अब जहां तक अपराध करने की बात है अपराधी अब हम जाते हैं कोई अपराध उसको कुछ कर दिये सिक्रूटियो गार्ड रहता है कुछ कर दिये तो उसमें पुलीस पदाधिकारी का हम दोसी नहीं मौनता है किसी समय आप भी रहते हैं अब हम क्या कर सकेंगे तो इसमें तो समाध को परिवर्तन करना पड़ेगा समाध के बीच जाना पड़े अपराधी का पेड़ भी नहीं करना पड़ेगा आज के चलते जितना भी अपराध बर रहा है उसमें हम मैं नहीं करना चाहता हूं कि राजनीतिक बाले का भी कुछ दोस है हम उसको संरक्षन दे देते हैं भोट के लोग में कि भोट कैसे बढ़े जबकि आज के जुग में उस अपराधी के पास में वोट नहीं है कुछ दमंगता देखने के लिए आप अपराधी को संरक्षन में रखते हैं हमरे साथ फला है अरे साब के साथ भगवान है उपर ने आपको तो बहुत चीज बना करके बेज दिया इसलिए स्वक्ष भी बना के रखे कभी कुछ नही उसलिए मतलब मतलब की लगातार आपने बहुत अच्छी बात कहीं और कि मतलब लगा तार पुलिव आपकी एंडिये सरकार भी इसके लिए देखती है सर इधार से जो है कुछ दिनों से जो है यहां की स्तिती पता नहीं क्यों इतनी अभी विगत दो दिन पहले सर वो पालपूर चौदा नंबर सड़क पर सर दिन दहाडे 18,000 रुपए उसके गाड फेकों नहीं लगर, रहीना कहीं, लोगों में डर की कमी है सर मिलिसो परसासन का डर है, हमारे साथ ऐसा हो सकता है सक आइम glow। यह बास्य नहीं, पूलिसपरसासन तो अपना अपना करवाई कर ही रहे हैं अपने अधांग से कर रहू है और मेरा यही आगरा रहेगा कि कि जिस तरह से बर रहा है तो निश्चित रूप से पुलिस पता धिकारी इसको कंट्रोल करेगा परा उनको समय तो मिलना ही चाहिए और कंट्रोल कर रहा है और निश्चित रूप से कंट्रोल होगा सराप 1990 के दसक में आप सक्रिय राजनीती में थे 1990 के दसक में और उश्चित का कहा जाता है कि माहुल काफी खराब था बेहद खराब इस्तित था संगठित अपराद जो है अपने पूरे परवाण पर था जातिगत इंसा हो रही थी जातिगत अपरादी संगठन बढ़ रहे थ से सर बहुत सारा था पैजाउन गिरोगा सब इत्यादी सब गिरोगता सर उस दौर को आपने देखा है सर उसे जिया है सर उसके बैहारे में आप क्या करना चाहेंगे सर 1990 का जो दसक था जी देखिए उस समय का तो उतना हमको नहीं है याद नहीं कर सकते हैं 1990 में जो हुआ था तो मौनली जे देखिए हम तो ये सब्द बोल दिये कि अपराद उसी हालत में बढ़ता है कि अगर राजनिती करने वाले अपराद को मुक्त करने के लिए एक एजंडार रख दे कि जनता पार्टी एकदम पूरा अपराद के विरोज में रहता है तो उसी तरह से सब कॉल्टिकल पार्टी मिल करके अपराद के विरोज में ये जूट हो करके इसके विरोज में अपरादियों को सजा दो अपरादियों को अब लंब पकरो सब को एक जूट होना पड़ेगा और समाज को भी परिवर्तन करना पड़ेगा, जो अपरादी तो समाज में ही रहते हैं, कहीं बाहर तो नहीं रहते हैं, उस समाज को पहले परिवर्तन करना पड़ेगा, समाज को उसको बहिसकार करना पड़ेगा, हर मामले में, वैसा समाज बनाईए, जो को उसको बहिसकार कर करे、 उसका विरौत करे कि तुमको जिस तरह से पुराने ज़ाने में गलत काम करने वाले को पौणी तक पीने के लिए निच्चाप कौँआंप जाने देता था उनको अलग बार देता था कि तुमको सबसी हुका पॉनी जो सकाहबत में था बंद कर देता था उसी तरह से समाज ऐसा बने जो निचले अस्तर से जो उपर समाज बनाता जनपरतिनी दी चुनता मुख्या से पंचायच से ले करके MPA में लेता है उस समाद जब तक हमारे बीच में उसको ठीक करके ऐसे अपराधी का बिरोध नहीं करेगा तो तब तक ये समाद परिवर्ता नहीं हो सकता है सर एक चीज और हम पुछेंगे सर लगातार सर फुर्व से देखा जा रहा है अभी सर इस यूग में भी सर जमीनी विवाद काफी बढ़ रहा है सर जमीन विवाद से ऐसा कहा जाता है कि प्रते एक घर का तीन में एक परिवार दो में एक परिवार जमीन विवाद से जी ए ऐस से पहले जितनी भी सरकार बनी कांग्रेश के ही सरकार बनी थी कभी उन्होंने सुलजाने का काम नहीं किया और अभी जो हमारी सरकार बनी है या जमीन विवात को सुलजाने के लिए हर सनिवार को ठाना में अंचला धिकारी करमचारी के साथ बैठक होता है और बड़ाबर इस चीज को सुलजाने में लगे हुए हैं और काफी सुलज भी रहा है इसी तरह का चल रहा है अभी हर सनिबार को चलता सबता ही में होता है और हर अंचल में थाना में बैठता थाने दार बैठते हैं और वहां के जो जंजर जिसके जमी विवाद है उस दोनों पार्टी को बुला पेट करके कागजाद देखते हैं और उसी पीच उस जगह सुला नमास सुल जाते हैं